हेलो एवरीवन, वंस अगेन आपका स्वागत है यू बॉर्न एकेडमी में। जैसा कि हम पहले बता चुके हैं कि हम इस चैनल में कक्षा छः से कक्षा दस तक की साइंस को पूरी तरह डिकोड करेंगे। Class 10th के अंतर्गत साइंस का फोर्थ चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है carbon and its compound, carbon और उसके यौगिक। इससे पहले इस चैप्टर के हम सेवन वीडियोस देख चुके हैं जिसमें हमने कार्बन के जो डिफरेंट कंपाउंड्स थे उनको डिस्कस किया है। एल्केन क्या होता है, एल्कीन क्या होता है, अल्काइन क्या है, उनके जो इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर है उसके बारे में डिस्कस किया था। पिछले पार्ट में हमने जो फंक्शनल ग्रुप था, फंक्शनल ग्रुप के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी ली थी। आज के इस वीडियो में जो होमोलोगस सीरीज है उस होमोलोगस सीरीज को हम डिस्कस करेंगे। जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पूरे वीडियो मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं carbon and its compound part eighth, homologous series, जिसको हिंदी में क्या बोला जाता है, समजाति श्रेणी। You have been seen that carbon and atoms, carbon atoms can be linked together to form chains of varying strength, length. तो आपने देखा होगा कि कार्बन क्या है, डिफरेंट का मतलब सेम कार्बन एटम से बॉन्डेड यानी कैटेनेशन प्रॉपर्टीज के थ्रू क्या बना सकता है, एक लंबी श्रृंखला बना सकता है। ठीक है, ब्रांच चेन या स्ट्रेट चेन या साइक्लिक फॉर्म में क्या कर सकते हैं, कंपाउंड को फॉर्म किया जा सकता है। तो ये क्या है, कार्बन का एक यूनिक स्ट्रक्चर है, यूनिक प्रॉपर्टीज है। तो वेरिंग लेंथ, बहुत सारी लंबी लाइन चेन के साथ क्या बना सकता है, कार्बन डिफरेंट टाइप के कंपाउंड को फॉर्म कर सकता है। इन एडिशन हाइड्रोजन एटम और atoms of these carbon chains can be replaced by one of the functional group that we saw above. हमने देखा कि कार्बन जैसे मीथेन है तो मीथेन का स्ट्रक्चर सी एच फोर था, फॉर्मूला क्या है सी एच फोर, इस ढंग से इसका स्ट्रक्चर था। तो इसमें हम एक या एक से ज़्यादा हाइड्रोजन एटम को रिप्लेस करने के बाद उसके साथ कोई दूसरा ग्रुप जोड़ सकते हैं। तो हमने मान लो इस पर ओ एच जोड़ा तो ये कौन सा क्रियात्मक समूह हो गया, फंक्शनल ग्रुप कौन सा हो गया, ये हाइड्रोक्सी है। ठीक है, तो इस केस पे इसका नाम क्या है, अल्कोहल। ठीक है, तो अल्कोहल ग्रुप क्या कर दिया हमने, इसके साथ अटैच कर दिया। या हम इसके साथ कोई अन्य ग्रुप जैसे सी एच ओ लगा देंगे, ठीक है, एल्डिहाइड ग्रुप भी इसके साथ अटैच कर सकते हैं, या कोई भी ग्रुप हम इसके साथ अटैच कर सकते हैं। The presence of a functional group such as alcohol alcohol indicate the properties of the compound, carbon compounds regarded of the length of the carbon chain. ठीक है, जैसे हमने कहा कि अल्कोहल जैसे प्रक्रियात्मक समूह की उपस्थिति कार्बन यौगिक के गुणधर्मों का प्रभावित करती है। तो इसको हम पहले डिस्कस करते हैं। जैसे हमने एक टर्मिनल ग्रुप पे OH लगा दिया या एक कहीं पर हाइड्रोजन एटम हटा के हमने वहां पर हाइड्रोक्सी ग्रुप लगा दिया, OH ग्रुप लगा दिया, तो ये ग्रुप क्या करेगा, उस कंपाउंड की जित-, जितनी प्रॉपर्टीज होंगी उनको डिफाइन करेगा। ठीक है, तो इस ढंग से हम इसको क्या कर सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं। For example the chemical properties of C H three O H, C two H five O H, C three H seven O H and C four H nine O H are very similar. ठीक है, तो इन सब में देखो कैसे हम सिमिलर कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर ओ एच ग्रुप है, यहाँ पर भी ओ एच ग्रुप है, ये भी ओ एच ग्रुप है, ये भी ओ एच ग्रुप है। तो अल्कोहलिक ग्रुप होने के बेस पे तो इनकी प्रॉपर्टीज क्या होंगी, लगभग एक दूसरे से सिमिलरिटीज होंगी।
Hence such a series of compounds in which the same functional group substitute for hydrogen in a carbon chain is called homologous series. ठीक है, इस तरह जो हमारे पास क्या है श्रृंखला में जिसमें कार्बन कार्बन श्रृंखला में स्थित हाइड्रोजन को एक ही प्रकार के क्रियात्मक समूह से प्रतिस्थापित करते हैं तो उसे क्या बोलते हैं हम होमोलोगस सीरीज के अंदर रखते हैं। ठीक है, उसे क्या बोला जाता है समजाति श्रेणी। मतलब इसमें क्या होगा सी एच टू ग्रुप जाएगा। ठीक है, सी एच टू ग्रुप क्या होगा इसके साथ ऐड होगा, तो यही क्या होता है होमोलोगस सीरीज के अंदर रखा जाता है। Let's look at the homologous series that we saw earlier in table 4.2. If we look at the formula of successive compound से, ठीक है, अगर हम एक ही ग्रुप के एक ही जो हमारे पास क्या है फंक्शनल ग्रुप है ओ एच है जैसे मान लो, ठीक है, या सी एच ओ ग्रुप है, तो उसके जो सक्सेसिव उत्तर जाति वाले जो उत्तर यौगिक कंपाउंड होंगे तो उनके कंपाउंड्स में किस ग्रुप का अंतर जाएगा तो उसको हम डिस्कस करें। जैसे C H four and C two H six, methane और ethane, this differ by C H two group. ठीक है, इसको किससे रिप्रेजेंट करेंगे, किससे इनमें अंतर किया जाएगा, ठीक है, इनमें कोई अंतर क्या होगा, वो किस चीज़ का अंतर होगा, सी एच टू ग्रुप का होगा। ठीक है, सी एच टू, देखो हमारे पास क्या था, ये मीथेन होता है, C H three C H three, तो ये किसका है, इथेन का फॉर्मूला है। यहाँ पर कार्बन कितना है एक, यहाँ पर कार्बन कितने हैं दो, ठीक है, इसमें कार्बन कितने हैं दो, यहाँ पर हाइड्रोजन कितने हैं चार, ठीक है, यहाँ पर हाइड्रोजन एटम कितने हैं चार, यहाँ पर हाइड्रोजन एटम कितने हैं छः। तो इसमें किसका ग्रुप आ गया, एक कार्बन आइटम का चेंज आया और एक किसका आया हाइड्रोजन का। तो सी एच टू ग्रुप से क्या होगा, इसमें वेरिएशन आएगा। ठीक है, तो सी एच टू ग्रुप क्या होगा, इन सब कंपाउंड में डिफर करेगा। C two H six and C three H six, अब इथेन आया, C two H six ethane molecule होगा, और सी थ्री एच एट ये क्या है, प्रोपेन है। तो इसमें भी क्या होगा, सी एच टू ग्रुप क्या होगा, बढ़ेगा, एक कार्बन एटम बड़ा है और दो हाइड्रोजन एटम इसमें बढ़े हुए, तो ये क्या है, उसका successive next member higher member होगा। What is the difference between the next pair propane and butane. ठीक है, प्रोपेन और ब्यूटेन में भी क्या होगा, सी थ्री एच एट ये प्रोपेन हो गया, और ब्यूटेन क्या है, सी फोर एच टेन, तो यहाँ पर भी कौन सा ग्रुप आएगा, सी एच टू ग्रुप का अंतर आएगा, वही आएगा ना। तो कार्बन यहाँ पर कितने हैं तीन कार्बन एटम, यहाँ पर कितने हैं चार, तो एक कार्बन एटम दिखा दिया हमने। यहाँ पर हाइड्रोजन आठ है, यहाँ पर कितने हैं दस, तो दस में से आठ माइनस करेंगे तो कितना आएगा दो, तो इसमें भी क्या होगा, सी एच टू ग्रुप का अंतर आएगा। ठीक है, तो इस ढंग से हम जो भी नेक्स्ट सक्सेसिव मेंबर होगा तो उसमें सी एच टू ग्रुप के बेस पे क्या करेंगे, हम उनको डिफर कर, डिफरेंस करेंगे। Can you find out the difference in molecular masses between these pairs. क्या आप इनके जो कंपाउंड बने, जैसे हमने एक मीथेन कहा, इथेन कहा, प्रोपेन कह रहे हैं, ब्यूटेन कह रहे हैं, तो उनके मॉलिक्यूलर मास में कितने का अंतर आएगा। ठीक है, तो ये आपसे पूछ रहे हैं। The atomic mass of carbon is 12 and the atomic mass of hydrogen is 1।
कार्बन एटॉमिक मास कितना है? बारह, और हाइड्रोजन का एटॉमिक मास कितना है? चौदह वन, ठीक है। तो कितने का डिफरेंस आएगा, तो इसको हम कैलकुलेट कर लेते हैं। देखो हमारे पास मीथेन का मॉलिक्यूलर मास पहले हम कैलकुलेट करते हैं C H four, C H four में कार्बन कितना है? बारह, और हाइड्रोजन कितना है यहाँ पर? चार, और एक का कितना होता है? एक, तो प्लस वन इंटू फोर करेंगे हम, एक हाइड्रोजन एटम का मास एक होता है, यहाँ पर टोटल हाइड्रोजन कितने हैं? चार, तो चार और एक कितना हो जाएगा? चार, four into one equal to four हो जाएगा, तो twelve plus four is equal to कितना होगा? सिक्सटीन। यानी जो मीथेन है, मीथेन का मॉलिक्यूलर मास कितना हो गया? सिक्सटीन। अब देखो हम इथेन का निकालते हैं, मीथेन का कितना आया? सिक्सटीन, इथेन का निकालेंगे सी टू एच सिक्स, इसका मॉलिक्यूलर मास निकालेंगे तो कार्बन कितने हैं यहाँ पर? दो, तो टू इंटू ट्वेल्व है, क्योंकि एक का बारह होता मास, प्लस हाइड्रोजन का एक का कितना होता है, एक एटम का हाइड्रोजन का मास कितना होता है? वन, और यहाँ पर टोटल कितने एटम है? छः, कितने एटम यहाँ पर? सिक्स, तो twelve, six twelve into two equal to कितना होगा? ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, चौबीस प्लस छः बराबर कितना हो गया? तीस, छः छः वन इंटू सिक्स था ना, तो थर्टी हो जाएगा। तो मॉलिक्यूलर मास में कितने का अंतर आया? मीथेन का कितना था? सोलह, इथेन का कितना है? थर्टी। इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास डिफरेंस आ जाएगा। देखो नेक्स्ट स्टेप में आगे बढ़ता हूँ, मीथेन का मॉलिक्यूलर मास कितना आया था? सोलह, और इथेन का मॉलिक्यूलर मास कितना आया? थर्टी, तो थर्टी में से सोलह को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा? फोर्टीन। तो जो भी नेक्स्ट सक्सेसिव मेंबर होगा तो उसके मॉलिक्यूलर मास में सी एच टू ग्रुप जुड़ेगा, सी एच टू ग्रुप जुड़ेगा, सी एच टू ग्रुप जुड़ेगा तो उसका मॉलिक्यूलर मास में कितने का अंतर आएगा? चौदह यूनिट का मास आएगा, ठीक है, चौदह यू, फोर्टीन यू का क्या आएगा इसमें? डिफरेंस आएगा। Similarly take the homologous series of alkenes, ऐसे हम एल्कीन को भी ले सकते हैं। The first member of alkenes of the series is ethene which have you already came across in section 4.2.1। तो हमारे पास क्या ethene, what is the molecular formula of ethene? Ethene का फॉर्मूला क्या है? C two H four. Ethene का फॉर्मूला क्या है? सी टू एच फोर। इसका जो नेक्स्ट मेंबर आएगा वो कितना आएगा? सी थ्री एच सिक्स, ठीक है। इसका जो नेक्स्ट मेंबर है वो क्या है? सी थ्री एच सिक्स। तो कितने का अंतर आया? इसमें भी सी एच टू ग्रुप का अंतर आएगा। किसका आएगा? सी एच टू ग्रुप। देखो इसमें कार्बन एटम दो, इसमें कार्बन एटम तीन, तो तीन में से दो माइनस करेंगे तो एक सी एच टू आ जाएगा, एक सी आएगा। यहाँ पर हाइड्रोजन एटम कितने हैं? सिक्स, यहाँ पर कितना है? फोर, तो सिक्स में से फोर माइनस करेंगे तो एच टू ग्रुप आ जाएगा। तो इसमें भी प्रत्येक जो एल्कीन होगा, एल्काइन होगा या एल्केन होगा, तो सब में सी एच टू ग्रुप का क्या आएगा? अंतर आएगा। तो सी थ्री एच सिक्स, इसका नाम क्या है? प्रोपीन। याद रखिएगा प्रोपीन, नॉट की प्रोपेन। प्रोपेन होगा तो एल्केन होगा, प्रोपीन होगा तो एल्कीन होगा।
The succeeding member have the formula C three H six, C four H eight and C five H ten. Do these differ by C H two group unit? ठीक है, तो इसमें भी क्या होगा, जो सी एच टू है, ठीक है, तो उस ग्रुप का क्या होगा, यहाँ पर अंतर आएगा। ठीक है ना, यहाँ पर कितने हैं, इसको मैं बता चुका हूँ अभी पिछले पार्ट में। Do you see any relation between the number of carbon and hydrogen atom in this compound? क्या यहाँ पर जो कार्बन और हाइड्रोजन एटम है, ठीक है, उनमें आप अंतर कर पा रहे हैं कि उनमें कोई डिफरेंस है नहीं है, या कितने कार्बन और हाइड्रोजन एटमों का अंतर आ पा रहा है। तो ये क्या था, हमारे पास एक जनरल पार्ट है। The general formula of alkanes, alkenes can be written as C N H two N. Alkene का जनरल फॉर्मूला क्या होगा, C N H two N. N is equal to two three four कुछ भी हो सकता है। ठीक है, can you similarly generate the formula of the alkanes and alkynes. देखो मैं इसको यहाँ बताता हूँ, एल्केन का क्या होता है, C N H two N plus two, ये किसका है, एल्केन का है। ये किसका जनरल फॉर्मूला है, एल्केन का। ठीक है, याद रखिएगा। अगर हम एल एल्कीन का देखेंगे तो एल्कीन में से क्या होगा, ये जो जनरल फॉर्मूला है एल्कीन का होगा, जो कि यहाँ पर डिस्कस किया हुआ है C N H two N. ठीक है, उसके बाद अगर हम एल्काइन का देखेंगे तो एल्काइन में माइनस क्या कर देते हैं हम, टू, तो ये किसका होगा, एल्काइंस। ये किसका है जनरल फॉर्मूला है, एल्काइंस। और यहाँ पर भी एन इक्वल टू क्या होगा, two three four five six कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो एल्केन, एल्किन और अल्काइन का क्या होगा, जनरल फॉर्मूला होगा। देखो मैं बता के देखता हूँ यहाँ पर, देखो C N H two N, जैसे हमने सी कितना रखा, एन की जगह कितना रख दिया टू, एच की एच कितना होगा, देखो टू इंटू टू, ठीक है, तो कितना हो जाएगा सी टू एच फोर, क्या हो जाएगा C two H four, ethene molecule. मान लो हमने सी कितना, एन इक्वल टू कितना रखा थ्री, तो सी यहाँ पर रखेंगे हम वैल्यू, तो सी थ्री एच कितना हो जाएगा टू इंटू थ्री, तो कितना होगा थ्री टू द सिक्स, तो सी थ्री एच सिक्स। ठीक है, तो किसका फॉर्मूला आ जाएगा, प्रोपीन का, ऐसे ही ब्यूटीन का, आगे हम बढ़ते जाएँगे। एल्केन के केस पे देखेंगे क्या बताया था general formula, C N H two N plus two, ये एल्केन का है। सी इक्वल टू कितना रखा हमने वन, एच कितना रखा two into one plus two, तो कितना हो जाएगा ये सी वन को नहीं भी लिखें तो तब तब भी चलेगा, तो सी एच फोर, कैसे two into two, two into one equal to two plus two equal to four, तो सी एच फोर मीथेन आ जाएगा। वैसे ही इथेन आएगा, देखो कैसे, सी कितना रखा, एन कितना रखा हमने two, H two into two plus two, तो कितना हो जाएगा सी टू एच सिक्स। ठीक है, तो इस ढंग से हम आगे बढ़ेंगे। अल्काइन के केस पे क्या कहा था हमने, अल्काइन में माइनस कहा था तो माइनस टू कर दिया हमने, तो क्या बनेगा सी टू एच कितना रखेंगे हम two into two minus two, तो क्या करेगा सी टू एच टू। ठीक है, तो ये क्या बनेगा पहला नंबर इथाइन। ठीक है, वैसे प्रोपाइन ब्यूटाइन आगे बढ़ेंगे हम, देखो सी कितना रख दिया हमने N equal to three रख दिया हमने, तो सी थ्री एच कितना, two into three minus two, तो कितना आ जाएगा सी थ्री एच कितना हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स में से टू गया तो फोर, तो सी थ्री एच फोर, ठीक है, तो ये वाला पार्ट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट आगे हम ऐसे ही बढ़ते जाएंगे। तो ये हमारे पास एल्केन, एल्कीन और अल्काइन का मैंने कुछ एग्जांपल बताया कि इसको कैसे सॉल्व किया जाता है। As the molecular mass increases in any homologous series, a gradation of physical properties is seen. जैसे जैसे इनके क्या होता है, जो मॉलिक्यूलर मास है वो बढ़ता है, ठीक है, कार्बन का आणविक द्रव्यमान बढ़ता है, तो उनके भौतिक गुणों में भी क्या आती है, क्रमबद्धता दिखाई देती है, ठीक है, होमोलोगस सीरीज में। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज में भी क्या होगा, उसी तरह से चेंज आएगा। This is because the melting point and boiling point increases with increasing molecular mass. जैसे जैसे इन, इन कंपाउंड्स का मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा, ठीक है, क्या बोल रहे हैं हम, आणविक द्रव्यमान बढ़ेगा या मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा, तो उसी हिसाब से क्या होगा, इनका मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होगा, बढ़ते हुए जाएगा, ठीक है। जैसे जैसे क्या हमने मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा इन कंपाउंड्स का, तो वैसे ही क्या होगा, इनका जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट है उसकी वैल्यू भी क्या होगी, बढ़ती हुई जाएगी। Other physical properties such as solubility in in a particular solvent also shows a similar gradation, ठीक है। जैसे जैसे इनका मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा तो उसी हिसाब से क्या होगा, इनकी जो सॉल्युबिलिटी होगी, ठीक है, विलेयता होगी, वो विलेयता भी क्या होगी, बदलते हुए जाएगी, विलेयता भी चेंज होते जाएगी या विलेयता कम होते जाएगी। मॉलिक्यूलर मास बढ़ता है तो सॉल्युबिलिटी क्या होती है, कम होती है वाटर के साथ। But the chemical properties which are determined slowly by the functional group remain similar in a homologous series, ठीक है। जो भी होमोलोगस सीरीज होगा तो उसकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज होगी, क्योंकि यहाँ पर जो केमिकल प्रॉपर्टीज है वो किसके बेस पे, फंक्शनल ग्रुप के बेस पे दिखाई जाती है, तो उनके जो फंक्शनल ग्रुप होगा वही डिसाइड करेगा कि उन कंपाउंड्स के जो केमिकल प्रॉपर्टीज होंगी वो सिमिलर होंगी, ठीक है, उनकी similarities remain similar in homologous series. तो होमोलोगस सीरीज जो भी होंगी तो उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होंगी, लगभग एक जैसी होती हैं। Activity 4.2, calculate the difference in the formula and molecular mass for C H three O H and C two H five O H. ये आपके लिए है। दूसरा क्या है, C two H five O H and C three H seven O H and this one, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इनके मॉलिक्यूलर मास में क्या करना है, आपको डिफरेंस कैलकुलेट करना है। Is there any similarity in these three, इन तीनों में कोई सिमिलरिटीज है या नहीं है, ये चेक करना है। Arrange these alcohols in order of increasing carbon atoms to get a family. Can we call this a family homologous series? Generate the homologous series for compounds containing up to 4 carbon for the other functional group given in table 4.3। ठीक है, 4.3 में देखो मैं इसको बताता हूँ। Calculate the difference in formula and molecular mass for, फॉर्मूला क्या है आपके पास, पहला है मिथेनॉल, दूसरा क्या है इथेनॉल। इनका मॉलिक्यूलर मास कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास क्या देखो सी एच थ्री काउंट कर लेते हैं, C H three O H, carbon कितना है बारह प्लस तीन ये हाइड्रोजन एटम हो गई, प्लस सोलह ऑक्सीजन हो गया, प्लस एक यहाँ यहाँ पर क्या हो गया हाइड्रोजन। तो टोटल कितना हो गया इसका, टोटल कितना हो जाएगा molecular mass is equal to बारह तीन पंद्रह, पंद्रह एक सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, तो थर्टी टू। यानी जो मिथेनॉल है, मिथेनॉल का जो मॉलिक्यूलर मास है वो कितना आया बत्तीस। दोबारा सुनिएगा, बारह किसका लिया हमने, कार्बन का मॉलिक्यूलर मास बारह होता है। ये तीन कहाँ से लिखा हमने, यहाँ पर हाइड्रोजन के तीन एटम है ये लिखे हुए हैं। उसके बाद हमने ये सिक्सटीन कहाँ से लिखा, ये वाला ऑक्सीजन का मोलर मास कितना होता है सिक्सटीन, और हाइड्रोजन का मोलर मास वन हमने यहाँ पर लिख दिया। तो सबको जोड़ा तो कितना हो जाएगा थर्टी टू। मिथेनॉल का कितना हो गया थर्टी टू, इथेनॉल का कैलकुलेट करते हैं हम, देखो अब, अब बारह जोड़ देंगे इसमें, सिंपली है, चौदह इसमें ऐड कर लेंगे। देखो कैसे करते हैं, C two H five O H, ठीक है, तो बारह गुणा दो, twelve into two plus five into one, five किसका लिखा, पांच हाइड्रोजन एटम है यहाँ पर, और हाइड्रोजन के एक एटम का कितना था वन, ठीक है, इसको हमने लिख दिया, plus sixteen plus one, sixteen किसका आया ऑक्सीजन का, और वन किसका आया हाइड्रोजन का। तो ये हमने क्या लिखा यहाँ पर, मॉलिक्यूलर मास लिखा हुआ है। कैलकुलेट करेंगे तो ट्वेल्व इंटू टू इक्वल कितना होगा ट्वेंटी फोर, ये चौबीस हो जाएगा, plus five plus sixteen plus one, तो कितना हो जाएगा देखो कैलकुलेट करो, चौबीस, twenty four plus five equal to twenty nine, twenty nine plus sixteen, twenty nine thirty nine plus six equal to forty five plus forty five plus one equal to forty six, ठीक है, तो कितना बन गया फोर्टी सिक्स इसका मॉलिक्यूलर मास हो गया। तो मीथेन कितना आया था थर्टी टू, मीथेन कितना आया था थर्टी टू, और इथेनॉल, सॉरी मीथेन नहीं मिथेनॉल, मिथेनॉल कितना आया था थर्टी टू, इथेनॉल कितना आ गया फोर्टी सिक्स। तो फोर्टी सिक्स माइनस अगर हम थर्टी टू करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः में से दो माइनस करेंगे तो कितना होगा फोर, चार में से तीन करेंगे तो एक, ठीक है, तो फोर्टीन यूनिट मास क्या आपको बढ़ेगा, क्योंकि देखो C two H five, C H three O H और C two H five O H में किसका अंतर आया, केवल सी एच टू ग्रुप का अंतर आया। किस ग्रुप का अंतर आया, सी एच टू ग्रुप का यहाँ पर अंतर आया। तो सी एच टू ग्रुप का मोलर मास हम इसमें ऐड करते जाएंगे, ठीक है। C two H five O H and C three H seven O H, C two H five O H का कितना आया था अभी हमने कैलकुलेट किया था, C two H five O H is equal to कितना आया था फोर्टी सिक्स, मोलर मास किससे आया था इसका फोर्टी सिक्स, ठीक है। अब हम देखो सी थ्री एच सेवन का निकालेंगे तो फोर्टी सिक्स में कितना ऐड कर लेंगे हम, फोर्टीन ऐड कर लेंगे, ठीक है। तो forty six plus fourteen, forty six plus fourteen कर देंगे तो कितना हो जाएगा छः चार दस जीरो एक छः सिक्सटी, ठीक है। तो प्रोपेनॉल का कितना हो जाएगा सिक्सटी। फिर ब्यूटेनॉल का निकालना है तो ब्यूटेनॉल में फिर साठ में फिर कितना जोड़ देंगे हम चौदह, ठीक है, ब्यूटेनॉल का निकालेंगे तो कितना होगा, प्रोपेनॉल का कितना आया था सिक्सटी, प्रोपेनॉल का कितना आया था सिक्सटी, इसमें हम फोर्टीन फिर ऐड कर लेंगे, ठीक है, तो कितना हो जाएगा सेवेंटी फोर। तो ब्यूटेनॉल का मोलर मास कितना होगा सेवेंटी फोर। फोर्टीन हम क्यों ऐड कर रहे हैं, क्योंकि C H two, C H two का मोलर मास कितना आया था फोर्टीन, कैसे, बारह कार्बन का प्लस दो हाइड्रोजन, एक एटम का एक और दो एटम का दो हो जाएगा, तो twelve plus two equal to fourteen. तो सी एच टू ग्रुप का अंतर आता है, तो इस ढंग से हम इसको आगे बढ़ते हुए चलेंगे, ठीक है। तो इस ढंग से हम जो भी होमोलोगस सीरीज होगी तो उसका मॉलिक्यूलर मास हम कैलकुलेट कर सकते हैं। सिमिलरिटी, सिमिलरिटी क्या है इनमें, क्योंकि इनमें सब में क्या है ओ एच ग्रुप है, ठीक है, तो O H group functional group एक जैसा है, तो ये केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होंगी इनकी एक जैसी होंगी। Increase carbon atom to get a family, ठीक है, इंक्रीज कार्बन एटम, और एक क्या होमोलोगस सीरीज की एग्जांपल है नहीं है, तो ऑब्वियसली किसकी एग्जांपल है, होमोलोगस सीरीज की एग्जांपल है। सी एच टू ग्रुप इसमें बढ़ रहा है ना प्रत्येक में, तो होमोलोगस सीरीज का एग्जांपल है। और कार्बन एटम सबसे ज़्यादा किसमें, ब्यूटेनॉल में चार कार्बन एटम, फिर प्रोपेनॉल में तीन, इथेनॉल में दो और मिथेनॉल में एक कार्बन एटम होगा, ठीक है। तो इसको हम सब अरेंज कर सकते हैं। Generate the homologous series for compounds containing up to four carbon atoms of the functional group in given four point three, table four point three, table four point three में सी एच ओ ग्रुप दिया था एक, इसका मैं बता देता हूँ यहीं पे सी एच ओ ग्रुप दिया था, तो इसका पहला मेंबर क्या होता है H C H O formaldehyde, दूसरा मेंबर क्या होता है C H three C H O, तीसरा member C H three C H two C H O, चौथा मेंबर फिर लिख सकते हैं, चौथा मेंबर में क्या बढ़ जाएगा एक सी एच टू ग्रुप और जुड़ जाएगा, क्या होगा C H three C H two C H two C H O group. तो ये किसका होगा ब्यूटेनल्डिहाइड, ठीक है। तो इस ढंग से क्या होगा, प्रत्येक जो हायर मेंबर होगा उसमें सी एच टू ग्रुप हम धीरे धीरे बढ़ाते जाएंगे। थैंक यू, वीडियो को लाइक।